गुलुकोज इस्ट्रक्चर गुलुकोज का इस्ट्रक्चर उपेंचेन इस्ट्रक्चर भी मिलता है गुलुकोज के इस्ट्रक्चर को प्रूब करना या किसी कार्म ने किया हुए कि इस्ट्रक्चर को प्रूब करने के लिए हमको उसके समर्थन मेरा इसे निकरियाओ का उल् जिसे गुलुकोज में 6 कार्वन परवड़ो होते हैं तो 6 कार्वन एटेम्स को प्रूब करने के लिए हमको रैसानिक रेक्शन देने पड़ेंगे गुलुकोज में 5 हाइड्रॉक्सिल ग्रूप है तो 5-hydroxyl group को प्रूब करने के लिए reaction देना पड़ेगा glucose में L-dehyde है तो L-dehyde के लिए भी हमको प्रूब करने के लिए reaction देना पड़ेगा glucose में keto group है तो इसको भी प्रूब करने के लिए हमको राइसेनिक reaction देना पड़ेगे हम नहीं कहा कि glucose में हाइड्रॉक्सिल ग्रूप है हम एक एसटिक और बेसिक नेचर में ये प्रूब करते हैं कि अगर कोई कंपॉण एसटिक नेचर है तो एसटिक नेचर में हम ये कहते हैं कि अगर वो आइनाइज होकर के अपने एको सोलूशन में आइनाइज होकर के हाइड्रोजिन आइन देत है तो हम यह बांते हैं कि एस-डी की नचर है राज़ अन तो इस डी की नेचर है और अगर हईड्रोक्सल coupled देता है तो यह मानते है में वह बेजिक नेचर है छी तो और enam कुह भूर्प है तो क्या हम यह इस hydroxyl group के base पर यह पहचालने के यह basic इन्यचर है या पिर हम यह कहें कि फिरária hydroxyl वो बाला hydroxyl नहीं जो की base में होते हैं जैसे sodium hydroxide, potassium hydroxide, यह kalisum hydroxide तो हम अब यह prove करें, यह कि अच्छाहिस में यह है कि glucose में जो 5 hydroxyl group है यह basic इन्यचर नहीं है यह sodium hydroxide के hydroxyl group की तरह का nature का नहीं है तो हम इसको कैसे प्रूब करेंगे तो इसको प्रूब करने का मतलब यह होगा पिर glucose को हम किसी base के साथ reaction में लिए जिसमें आर लेड़ी पहले से hydroxyl group है तो देखा यह जाता है कि glucose जो है calcium hydroxide के साथ reaction में जाता है और calcium hydroxide के साथ reaction में यह calcium glucosate बनाता है calcium glucosate बनाता है तो calcium glucosate बनाने का मतलब यह होगा कि हम glucose का structure ले है हम molecular structure ले रहे है C6H12O6 यह molecular structure है molecular structure of glucose यह molecular structure of glucose है तो अब इसको हम calcium hydroxide से reaction में ले तो 6 C6H11O5 into OH हमने उसमें से एक हाइड्रोक्सिल ग्रूप को अलग कर लिया है यह calcium hydroxide है calcium hydroxide का मतला CaOH2 आम इसको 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 स्टक्चर बेसे थाले रहे CaOH2 now this hydrogen group combines with this hydroxyl group to eliminate one molecule of water farming C6 H11 O5 naught OCA OH and plus H2O calcium glucosate calcium glucosate glucosate इसका मतलब यह होगया कि जो glucose है वो वीक एसिड है वीक एसिड है उसका hydroxyl group जो है बेसिक के hydroxyl group जैसा नहीं है यह वीक एसिड हो गया इस रेक्शन की पेस पर हम फ्रक्टोज अगर इसको लें तो यह तो हो गया glucose अगर हम यह फ्रक्टोज ले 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 तो C6 H11 O5 दोनों आईसोमर है glucose और फ्रक्टोज एक दूसरे की आईसोमर है इसलिए molecular formula सेम जाएगा तो यह हम ले रहे ठरक्टोजय और यह मुंड यह C और अप्रक्टोज रख Lay ले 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 दू इसालिए ले ट्रक्टोज़ हैए लाग प्क्र लेड्स हैण water विख जुफैसज है वर लें है जुफै nenhum फटरि ले द है सैंग का ओठोज if ए मजड़क्ट ले लेगर.. विए ट' एसका दूज ग हो एच प्लस एच टुगा यह हो गया कैलिशियम फ्रक्टो सेट कैलिशियम फ्रक्टो सेट तो यह दोनों जो रियक्षन है वो यह प्रदरशित कर रहे हैं कि गुलुकोज एड़ फ्रक्टोस बोथ आर वीक एसेट बोथ आर वीक एसेट ठीक है तो इसका जो गुलुकोज और फ्रक्टोस में हाइड्रोक्सिल ग्रूप है वो यह बेसिक करेक्टर वाला हाइड्रोक्सिल ग्रूप नहीं है इस reaction की base पर हम glucose और fructose में difference भी ले सकते हैं difference यह ले सकते हैं यह जो calcium glucosate है यह soluble in water है soluble in water यह water soluble है और calcium fructoseate जो है insoluble in water है insoluble in water तो इस reaction पर जहां हम glucose के acidic वी के acidic nature को प्रूब कर रहे है वहीं इसके base पर हम glucose और fructose में difference भी ले ले रहे हैं यानि glucose calcium hydroxide के साथ calcium glucosate बनाता है जो water soluble है अब fructose जो है calcium hydroxide के साथ calcium fructoseate बनाता है जो के water soluble नहीं है तो इस तरह से इस reaction पर हम दो question साल्ब कर लेंगे एक तो यह कि glucose का हम acidic nature इसमें प्रूब कर रहे हैं और दूसरा यह कि glucose और fructose में difference भी ले रहे हैं एक आप जवे